एवरीवन, एक्सरसाइज 8.2 का क्वेश्चन नंबर थर्ड बताऊंगा। इसमें कह रहा है if tan A plus B equal √3 and tan A minus B equal 1/√3 then find A and B। तो इसमें ए और बी का हमें वैल्यू बताना है। बहुत ही सिंपल सा इजी सा क्वेश्चन है। देखो इसमें 10, इसमें आंसर मैंने यहाँ से स्टार्ट करा क्वेश्चन। इसमें tan A plus B equal to √3 और tan A minus B equal to 1/√3, इतना तो दिया हुआ है। अब देखो इसमें क्या है करने का तरीका। देखो यहाँ जो √3 है, अब हम देखो इधर 10 लगा हुआ है, ठीक है, इधर 10 लगा हुआ है और इधर √3 है। तो हम 10 वाले फॉर्मेट में देखेंगे √3 tan theta का कौन से एंगल का वैल्यू है। तो इसके लिए हम क्या करते हैं, पीछे देखो मैं इसका टेबल दिखाता हूँ आपको, आप वो याद कर लेना। देखो यहाँ से मतलब 10 वाले फॉर्म में √3 किसका वैल्यू होता है, 10 वाला फॉर्म में देखो ये tan theta का कहाँ गया, ये tan theta, ठीक है, tan theta का √3 आपका ये रहा 60 डिग्री। तो tan 60 degree का वैल्यू कितना होता है √3। तो मैं यहाँ पर लिख सकता हूँ tan 60 equal √3। देख लो, तो यहाँ से मैं इधर लिख सकता हूँ ना आपको tan 60 degree, क्योंकि tan 60 degree का वैल्यू कितना होता है √3 होता है। तो ये आ जाएगा आपका tan A plus B equal tan 60 degree. आप लिख सकते हो इसे क्योंकि tan 60 degree का वैल्यू √3 होता है। सिमिलरली इधर भी हम लिख देंगे tan A minus B equal tan theta के फॉर्मेट में ही हम देखेंगे 1/√3 जो है वो किसका वैल्यू होता है। तो 1/√3 जो होता है वो tan 30 degree का वैल्यू होता है, tan 30 degree, ठीक है, tan 30 degree का वैल्यू होता है 1/√3। आप इसके जो है ना वैल्यूज वो जरूर याद कर लेना, तभी आप ये एक्सरसाइज कर पाओगे। देखो मैंने क्या करा, tan A plus B equal to √3 दिया हुआ है और tan A minus B equal to 1/√3 दिया हुआ। तो मैंने क्या करा, tan वाले रेशियो में मैंने देखा जो √3 जो है वो कितने डिग्री का वैल्यू है। तो मैंने देखा जो tan 60 degree का वैल्यू √3 होता है, तो मैंने √3 की जगह पर tan 60 degree लिख सकता हूँ, क्योंकि tan 60 का ही वैल्यू √3 होता है, ये आपस में इक्वल होता है। सिमिलरली यहाँ देखो 1/√3 यहाँ भी 10 है, तो मैंने क्या करा 10 वाले फॉर्म में ही देखा, 10 वाले रेशियो में ही देखा जो 10 कितना डिग्री का वैल्यू 1/√3 होता है। तो मैंने देखा तो √tan 30 degree का वैल्यू होता है 1/√3। तो मैंने यहाँ पर क्या करा, इसके सामने 1/√3 के जगह पर tan 30 degree यहाँ पर पुट कर दिया। इजी सा ही क्वेश्चन है। देखो अभी आगे क्या करना है, यहाँ से 10 और यहाँ से 10 कैंसिल हो जाएगा, यहाँ भी 10 और यहाँ भी 10 कैंसिल हो गया। तो इधर क्या बचा, यहाँ पर a plus B equal 60 और इधर क्या बच गया, a minus B equal 30, ठीक है।
यही रह गया। देखो 10 10 तो कैंसिल हो गया, तो अब इसे क्या करो, इक्वेशन 1 लेट कर लो, इसे इक्वेशन 2 लेट कर लो। अब इसमें से हमें ए और बी का वैल्यू निकाल लेंगे, इजीली निकाल लेंगे एलिमिनेशन मेथड से, जो आपने पिछले चैप्टर में पढ़ रखा है, मतलब चैप्टर थर्ड में आपने एलिमिनेशन मेथड पढ़ा होगा। तो एलिमिनेशन मेथड से मैं सॉल्व कर देता हूँ, या फिर आप ग्राफिकली मेथड भी कर सकते हो, आप सब्सटीट्यूशनल मेथड भी कर सकते हो, जो आपको ठीक लगे आप वो मेथड कर लो। तो देखो, तो मैं क्या करता हूँ, एलिमिनेशन मेथड से करता हूँ। तो मैं क्या करूँगा, इक्वेशन 1 माइनस या 1 प्लस 2 फ्रॉम इक्वेशन 1 माइनस 2, 1 प्लस 2 से मैं क्या करता हूँ, देखो a plus B equal 60 और a minus B equal 30 लिख दिया मैंने, दोनों को प्लस कर रहा हूँ तो साइन चेंज नहीं होगा इसमें। देखो ये और ये तो कैंसिल हो रहा, ये आ जाएगा 2a equal 60 और प्लस 30 यानी कि 90। तो यहाँ से a equal कितना आ जाएगा 90 बाय 2, इसको कैंसिल करोगे तो आप तो 45 आ जाएगा। तो मतलब a का जो वैल्यू है वो 45 डिग्री आ गया। अब हमें क्या करना है, b का वैल्यू निकालना है। तो मैं क्या करूंगा, a का वैल्यू पुट कर दूंगा इक्वेशन 1 में। तो मैं लिखूंगा put a equal 45 degree in equation 1। Equation 1 में मैं a का वैल्यू पुट कर देता हूं। तो इक्वेशन 1 क्या है, a plus B equal 60 degree, ठीक है। तो यहाँ पर a के जगह पर 45 पुट कर देता हूँ प्लस b equal 60। तो यहाँ से b का वैल्यू कितना आ जाएगा 60, इस 45 को इधर शिफ्ट कर रहा हूँ तो माइनस 45। तो यहाँ से कितना आ गया, 60 में से 45 अगर गया तो 15 डिग्री, ठीक है। तो b का भी वैल्यू हमें पता चल गया और a का भी वैल्यू हमने यहाँ पर निकाला। तो यही a और b हमें क्या करना था, निकालना था। बहुत ही ईजी सा क्वेश्चन था और ये इजीली सॉल्व हो गया है। तो I hope आपको ये समझ में आ गया होगा। तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट क्वेश्चन के साथ।